हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं stitch with binita और आज मैं आपके लिए बहुत ही ब्यूटीफुल बैक नेक डिज़ाइन का वीडियो लेकर आई हूँ। इस नेक डिज़ाइन को बनाना बहुत ही इजी है और ये झटपट बनने वाला बैक नेक डिज़ाइन है और देखने में भी बहुत सुंदर लगता है ये। और जब आप इसे पहनते हैं तो इसका लुक बहुत ही सुंदर आता है। तो चलिए बिल्कुल भी बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। बैक पार्ट को हम सीधा रखेंगे, बैक पार्ट के फैब्रिक को, और लाइनिंग के फैब्रिक को हम उसको भी सीधा रखेंगे जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। और सबसे पहले हम नेक पे स्टिच करके और इसको पलट लेंगे। देखिए मैंने स्टिच कर लिया है। अब एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देंगे। अब हम पूरे में छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे और इसको लाइनिंग के फैब्रिक को हम उल्टी साइड पलट देंगे। ये देखिए ऐसे इसको अच्छे से पलटते हुए इस पर हम प्रेस से इसको अच्छे से बैठा लेंगे। देखिए मैंने नेक को पलट के उसको प्रेस से अच्छे से सेट कर दिया है और चारों साइड से मैंने इसे सिलाई करके फिनिश कर दिया। अब इसमें हम टक्स लगाएंगे, उसके बाद हम नेक पे पाइपिंग अटैच करेंगे। इसके लिए मैंने डोरी वाली पाइपिंग तैयार कर ली है। मैंने अपने कई वीडियो में आपको पाइपिंग कैसे बनाते हैं वो बताया है। आप चाहे तो रेडीमेड पाइपिंग भी ले सकते हैं। ये देखिए इसी तरह मैं पूरे नेक पे पाइपिंग अटैच कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने पाइपिंग अटैच कर दिया है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा पाइपिंग लगकर तैयार हुआ है। अब हम इसको साइड करते हैं। अब इसमें डिजाइनिंग करने के लिए हम गोल्डन कलर का मैंने एक फैब्रिक लिया है जिसकी लंबाई चौड़ाई 2.2 इंच है। इसको ऐसे ट्रायंगल में हम फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे। एक्स्ट्रा को हम कट कर देंगे। इसी तरह मैंने पहले से ही तैयार करके रखे हैं ट्रायंगल्स। अब हमें एक blouse के मैचिंग का फैब्रिक लेना है। इसकी लंबाई चौड़ाई 2 इंच है और इसे हम जैसा मैं वीडियो में दिखा रही हूँ आपको वैसे ही बनाना है। ये देखिए इसे धागे से हम पक्का कर देंगे। ये देखिए हमारा डिजाइन बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह मैंने पहले से और सारे डिजाइन बनाकर रेडी किए हुए हैं। अब इस दोनों डिजाइन से हम अपने blouse को डिजाइन करेंगे। इसको साइड में रख लेते हैं। अब हम blouse का बैक पार्ट लेंगे और इसमें हाफ हाफ इंच की दूरी पे हम एक निशान ऐसे ड्रॉ कर लेंगे ताकि हमारा डिजाइन बिल्कुल भी इधर उधर ना हो। और इसी के ऊपर हम एक एक ट्रायंगल ऊपर से हाफ इंच का मार्जिन छोड़ देंगे। उसके बाद हम ऐसे डिजाइन को इस लाइन के ऊपर अटैच करते जाएंगे। ये देखिए जैसा आप देख रहे हैं वीडियो में, एक एक डिजाइन रखते जाएंगे और ऐसे स्टिच करते जाएंगे। पहले हम ट्रायंगल्स को अटैच कर लेंगे, उसके बाद हम इसे अटैच करेंगे। सारे ट्रायंगल्स को हम ऐसे ही अटैच करेंगे। मैं आपको करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ऐसे ही हम सारे ट्रायंगल्स को पूरे में अटैच कर लेंगे। मैं अटैच करके आपको दिखाती हूँ। अब हम इसके ऊपर इस डिजाइन को ऐसे बीच में रखते हुए एक बार पूरे में ऐसे अटैच करते जाएंगे। उसके बाद हम इसे लेस से डेकोरेट करेंगे। ये देखिए, जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं, इसी तरह बीच बीच में हमें अटैच करते जाना है। फिर इसके ऊपर हम लेस को अटैच करेंगे। ये देखिए, हमने नेक पे डिजाइन अटैच कर लिया है। अब हम इसके ऊपर एक लेस लगाएंगे और इस नेक डिजाइन को हम लेस लगाकर फिनिश करेंगे। आइए लेस अटैच करते हैं इसमें। ये देखिए, ये हमारा नेक बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसमें टक्स लगाएंगे। ये देखिए, मैंने कमर पट्टी भी अटैच कर ली है और बची हुई लेस को मैंने कमर पे अटैच कर दिया है। कमर पट्टी पे मैंने पिन से इसे बिठा दिया है। अभी इसे मैं तिरपाई करके रेडी कर लूंगी। आप चाहे तो इसमें सिलाई भी लगा सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। मैं इसमें तुरपाई करूंगी और हमारा बैक पार्ट का डिजाइन बहुत ही सुंदर बनकर आया है। अब हम इस पे मोती से इसको डेकोरेट कर देंगे। देखिए, हमारा बैक नेक डिजाइन बनकर रेडी हो गया है। इस डिजाइन पे मैंने छोटे छोटे मोती भी अटैच कर दिए हैं और बहुत ही सुंदर डिजाइन बनकर तैयार हुआ है। इसी तरह के वीडियो अगर आप और देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे बने रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दें और कमेंट करना ना भूलें कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो भी कमेंट करें और अगर अच्छी ना लगी हो तो भी कमेंट कर हमें बताएं, ताकि मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियो बना पाऊँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.